हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? दोस्तों ये MIX PRACTICE SET 1 है और इसमें सारे सब्जेक्ट मैंने इंक्लूड किए हैं और काफ़ी मेहनत लगा इसे बनाने में, तो इस practice set को लास्ट तक जरूर लगाइएगा। एक चीज़ मैं खास कहना चाहूँगा, जिन लोगों ने भी पीडीएफ परचेज कर लिया है करंट अफेयर्स का, उन्हें बहुत अच्छा है कि उनके पास पीडीएफ मटेरियल हो गया है। अगर आप भी परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से परचेज कर लीजिए। सेकेंड चीज़ ये है कि जो लोग गूगल पे या फ़ोन पे से करना चाहते हैं वो मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उनको अपना नंबर दे दूंगा, उस पर ही मैं व्हाट्सएप भी कर दूंगा उस पीडीएफ को। इससे आपको पेमेंट करने में भी दिक्कत नहीं होगी। गूगल पे या फ़ोन पे पे ये ऑप्शन अवेलेबल है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। और पहला क्वेश्चन देखने से पहले ये हमारी फेसबुक आईडी है और इंस्टाग्राम आईडी, इंस्टाग्राम आईडी है अमित सिंह आर्या नाम से। आप मुझे यहाँ फॉलो कर सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं, जो भी आपकी क्वेरीज हो। जेन्युइन क्वेश्चन पूछोगे आप लोग, फालतू एक भी क्वेश्चन नहीं पूछोगे, अदरवाइज मैं ब्लैक ब्लॉक कर दूंगा, क्योंकि उसके लिए मैंने ये प्लेटफॉर्म आपको नहीं दिया है। ONEDAY EXAM POINT जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बहुत ही बेटर अपडेट के लिए और regular current affairs important videos के लिए सबसे पहले इस चैनल पे आते हैं तो ONEDAY EXAM POINT को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में इस चैनल का भी लिंक आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिए। ये सब आपकी सहूलियत के लिए बनाया गया है, ठीक है। PH value of human, human blood, पहला क्वेश्चन आपके सामने है। ह्यूमन ब्लड मतलब मानव रक्त का पीएच वैल्यू क्या है? 7.3, 7.5, 8 या फिर 4, 6। बताइए इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर होगा 7.3। देखिए दोस्तों, एक चीज आपको ध्यान रखना है, कहीं कहीं 7.3 भी देगा, कहीं 7.5 भी देगा, लेकिन 7.3 is the correct right answer. अब आपको कंफ्यूज नहीं होना है, 7.5 भी हो सकता है, बट मैक्सिमम अगर दोनों हो तो 7.3 राइट आंसर होगा, ठीक है। अगर सिर्फ 7.5 हो तो 7.5 होगा। और भी बहुत चीज़ों का पीएच वैल्यू, जैसे कि यूरिन होता है उसका पीएच वैल्यू 6 होता है, मिल्क का पीएच वैल्यू कितना होता है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, ठीक है। जितने भी वाटर का पीएच वैल्यू कितना होता है 7.4, ठीक है। जितने भी पीएच वैल्यू हैं वो आपको याद होने चाहिए। सॉरी, मिल्क एंड वाटर दोनों का सेम होता है, 6.4 होता है, आपको ये ध्यान होना चाहिए। एक होता है जो लीवर सेक्रेट करता है बाइल जूस, बाइल जूस का होता है 7.7। जो भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन बताएं दोस्तों, इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं सब आपके एग्जाम में आएंगे और आए हुए हैं, तो जो भी मैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन बताऊंगा उसे प्लीज़ अलग से नोट कर लीजिए। एक कॉपी और नोटबुक लेके बैठ जाइए, मैं थोड़ा आपको टाइम देता हूँ, एक नोटबुक लेके बैठ जाइए। I hope आप लोगों ने नोटबुक निकाल लिया होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्टिकल 51 किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया? Article 51 added by which constitutional amendment act? बताइए 51 ए किसके बारे में है? तो ये है फंडामेंटल ड्यूटी के बारे में। देखते हैं कितने लोगों का सही होता है। यह है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा इसे जोड़ा गया है। नेक्स्ट है fundamental duty is added by which recommendation? मूल कर्तव्य किसकी संस्तुति पर लाया गया? JVP committee, S K Dhar committee, Munchun Singh committee या फिर स्वर्ण सिंह कमेटी? तो इसका राइट आंसर होगा स्वर्ण सिंह कमेटी। नेक्स्ट क्वेश्चन जिसका मैंने कल ही आपको बताया था, इसका आंसर जिन्होंने भी हिस्ट्री का practice set लगाया होगा वो जानते होंगे। Alberuni is in the court of, Alberuni किसके दरबार में रहता था? मोहम्मद बिन तुगलक, मोहम्मद गजनवी, मखदूम या फिर कोई नहीं। बताइए राइट आंसर। ये था महमूद गजनवी। ये अफगानिस्तान के गजनी प्रांत का रहने वाला था, गजनी प्रांत से आया था और ये इसने भारत पे सत्रह बार आक्रमण किए थे। लास्ट टाइम ये जीत हुई थी इसकी। गुरुदेव is called, गुरुदेव किसकी उपाधि है? गुरुदेव उपाधि है रविंद्रनाथ टैगोर की। अरविंद घोष को आप जानते होंगे, ये भी एक स्वतंत्रता सेनानी थे। महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि दी थी रविंद्रनाथ टैगोर ने। सुभाष चंद्र बोस को नेताजी की उपाधि किसने दी थी? तो ये नेताजी कहा था हिटलर ने। ठीक है, आपको ये सब एक्स्ट्रा फैक्ट्स याद रखने चाहिए, प्लीज इसे नोट कर लीजिए। इंडियन ओपिनियन किसकी पत्रिका है? ये आपको पता होगा, ये महात्मा गांधी की पत्रिका है। Objective resolution presented in constituent assembly by, उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? बताइए राइट आंसर। सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी या फिर राजेंद्र प्रसाद। तो ये प्रस्तुत किया गया था जवाहरलाल नेहरू को। इसका डेट जरूर याद रखना है, तेरह दिसंबर 1946 को ये प्रस्तुत किया गया था और 22 जुलाई 1947 को इसको पास कर लिया गया। ठीक है दोस्तों, आपको ये याद रखना चाहिए। जो भी मैं डेट बता रहा हूँ उसको जरूर नोट करते चाहिए। Forms of oath and affirmation described in which schedule? Oath and affirmation बताइए, दो, तीन, चार या फिर पाँच। ये शेड्यूल थ्री में इसके बारे में वर्णन किया गया है। बोडो भाषा को किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया? Bodo language is added in eighth schedule by which amendment? तो मैंने इसका ट्रिक बताया था, बोडो मासा, ठीक है, मनीषा कोइराला वाज नेपाली। तो आपने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की वीडियो देखी होगी तो आप, आपको वो पता भी होगा। ठीक है, और इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की video ONEDAY EXAM POINT पे बहुत ही बेहतरीन ट्रिक के साथ बताई गई है, तो ONEDAY EXAM POINT को जरूर सब्सक्राइब करें। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। तो बोडो मासा, ठीक है, बोडो मासा ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट में आया था। इसमें कौन-कौन से लैंग्वेज जोड़े गए थे? बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। ठीक है, सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट में कौन-कौन से भाषा जोड़े गए थे? तो कोंकणी, नेपाली और एक और भाषा है, अगर आपको याद है तो आप कमेंट करके बताओगे, एम से है। नेक्स्ट है which of the following river make rift valley. कौन सी नदी जो है वो रिफ्ट वैली भ्रंश घाटी बनाती है? नर्मदा, गंगा, यमुना एंड गोदावरी। तो राइट आंसर क्या होगा? नर्मदा। नर्मदा और ताप्ती जो है रिफ्ट वैली या भ्रंश घाटी बनाती है। In Bangladesh river Ganga is known as, Bangladesh में गंगा को किस नाम से जाना जाता है? तो बताइए राइट आंसर। पद्मा, मेघना, भागीरथी या फिर महागंगा। तो मैंने इसका ट्रिक भी बताया था, नदियों वाला वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर देख लीजिए। दोस्तों आपके एंट्रेंस बहुत पास आ गए हैं, तो प्लीज़ प्लीज़ प्लेलिस्ट में जितने भी वीडियो हैं सबको, सारे अलग-अलग सब्जेक्ट्स के, उसको दोहराना शुरू कीजिए, रिवीजन शुरू कीजिए और सब वीडियो को टू एक्स पे करके देखिए, क्योंकि आपने एक बार पहले देख लिया है तो टू एक्स पे देखिए। जिन लोग नए हैं वो सिंपल नॉर्मल मोड पे देखेंगे और उसका नोट्स बनाएंगे। तो बांग्लादेश में गंगा को पद्मा कहते हैं और जब ब्रह्मपुत्रा से मिल जाती है तो इसे मेघना कहते हैं। मैंने ये ट्रिक नदी वाले में बताया था, ज्योग्राफी के प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा। Sundarban delta is formed by the rivers. Sundarban delta किसके किसके द्वारा बनता है बताइए? Ganga Brahmaputra, Ganga and Jhelum, Sindhu and Jhelum, Ganga and Sindhu. तो इसका राइट आंसर होगा गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा। नेक्स्ट है जोग या गरसोप्पा झरना कहाँ है? जोग या गरसोप्पा झरना सरा, शरावती नदी पे है और ये केरल में है कि तमिलनाडु में है, कर्नाटक है या फिर गोवा? तो ये है कर्नाटक, ठीक है, कर्नाटक में जोग या गरसोप्पा झरना है। Who was the first governor general of Bengal? Bengal के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो ये William Bentinck, Lord Canning, Lord Warren Hastings, Mountbatten. बताइए इसका राइट आंसर। ये तो कई बार मैं बता चुका हूँ और ये एग्जाम में आया भी है और कई बार आता भी है और आएगा भी। First governor general of Bengal जो थे वॉरेन हेस्टिंग्स थे और विलियम बेंटिक जो थे वो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। भारत के लास्ट गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड कैनिंग। आपको ये ध्यान रखना चाहिए, ट्रिक मैंने इसका पढ़ाया था। और प्रथम वायसराय भी लॉर्ड कैनिंग थे। Sixth schedule mentions which of the following state? तो मैंने इसका बताया था असीमित्री मेघा ट्रिक। तो आइए ऑप्शन देखते हैं, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर या मिजोरम। तो इसका ट्रिक था असीमित्री मेघा। तो असम, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघा से मेघालय। तो इसमें जो है मोजोरम नहीं मिजोरम होगा, चार जो होगा वो राइट आंसर होगा। States internal readjustment is mentioned in, राज्य के आंतरिक परिवर्तन को किसमें बताया गया है बताइए?
तो राज्य के आंतरिक परिवर्तन, उनके नाम, उनके बाउंड्री लाइन, ये सब बदलने की बात हुई है आर्टिकल थ्री में। किस सुप्रीम कोर्ट के जज को अभी हाल ही में राज्यसभा में चुना गया है? तो ये चुने गए हैं रंजन गोगोई। रंजन गोगोई जी चुने गए हैं राज्यसभा में। तो ये जरूर याद रखिएगा, ये पूछा जाएगा। और ये किस क्रम के चीफ जस्टिस हैं, कितना इनका कार्यकाल था, ये तेरह महीनों तक इनका कार्यकाल था, नॉर्थ ईस्ट से थे। और ये जो थे, आपको ये याद रखना है कि इन्होंने अयोध्या मामले की सुनवाई इन्होंने ही की थी। और उसके साथ जो भी पांच लोग और थे उनका सब डिटेल मैंने वीडियो बनाया है, पॉलिटी में जाएंगे तो आपको मिल जाएगा इंपॉर्टेंट जजमेंट चैप्टर में। अभी जो है हमारे ये है एस ए बोबड़े जो कि महाराष्ट्र के हैं और इनका कार्यकाल सत्रह महीनों का है। दूध का आपेक्षिक घनत्व कैसे माना जाता है, मापा जाता है? Relative density of milk is measured in butyrometer, thermometer, lactometer या फिर हाइड्रोमीटर। बताइए इसका राइट आंसर। तो ये है लैक्टोमीटर। नेक्स्ट है ozone layer is measured in which unit. Ozone परत की परीक्षा किससे की जाती है, कौन से यूनिट में? Knott unit, Dobson unit, Maxwell या फिर प्लैंक यूनिट। तो ये है डॉब्सन यूनिट। नेक्स्ट है किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे लंबा होता है? तो लाल, बैंगनी, नीला या फिर पीला। तो राइट आंसर क्या होगा? रेड। रेड कलर जो है उसका तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है। बैंगनी वायलेट जो होता है उसका तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है। धूप के चश्मे के पावर कितनी डायोप्टर की होती है? सनग्लास पावर, सनग्लास जो होता है उसकी पावर कितनी डायोप्टर होती है? तो इसका राइट आंसर जीरो, टू, फाइव या फिर टेन। तो ये होता है जीरो डायोप्टर। देखिए दोस्तों पावर क्या होता है, पी बराबर वन बाई एफ, आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा, फोकस का अपोजिट होता है। तो इसमें जो है सनग्लास में कोई पावर नहीं होता, वो दरअसल सूर्य की किरणें जो इंफ्रारेड होती हैं उनसे बचने के लिए, आपकी आंख को सुरक्षित रखने के लिए होता है। नेक्स्ट है निकट दृष्टि दोष रोग की मुक्ति होती है, कनकेव, कन्वेक्स, राउंड लेंस या नन ऑफ the above. ध्यान दीजिए, निकट दृष्टि दोष मतलब नियर साइटेडनेस, इसको जो है कनकेव से मुक्त किया जाता है, कनकेव मिरर से, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए। और जो दूरदृष्टि दोष होता है मतलब फार साइटेडनेस, उसमें कन्वेक्स लेंस का यूज किया जाता है, मिरर नहीं, लेंस, सॉरी मिरर मैंने एक बार बोल दिया, कन्वेक्स और कनकेव लेंस का, ठीक है। नेक्स्ट जो है radar used which rays, radar किस तरंग का उपयोग करता है? तो अगर आप लोग रडार का फुल फॉर्म जानते होंगे तो आपको पता भी होगा, रेडियो, साउंड, लाइट या फिर इंफ्रारेड।
तो रडार जो है वो रेडियो तरंग का यूज करता है। रेडियो, इसका नाम ही है रेडियो नेविगेशन एंड रेंजिंग, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है मोनाजाइट किसका अयस्क है? अयस्क आप और जानते होंगे, ओ आर ई। मोनाजाइट जो है ये किसका अयस्क है? थोरियम, टाइटेनियम, लौह या फिर जर्कोनियम। तो ये अयस्क है किसका? थोरियम का। थोरियम पता है न्यूक्लियर, अ, मिसाइल के लिए यूज होता है न्यूक्लियर में। नेक्स्ट है क्वेश्चन, लेड पेंसिल में होता है। लेड पेंसिल में क्या होता है? ग्रेफाइट, सीसा या फिर मरकरी या फिर लोहा। लेड पेंसिल में होता है ग्रेफाइट। नेक्स्ट, मशरूम क्या होता है? मशरूम, मशरूम आपने देखा होगा, फंगस होता है या फिर कोई एनिमल होगा, ट्री होगा या फिर बैक्टीरिया। फंगस जो होता है, मशरूम जो है वो फंगस, कवक होता है। नेक्स्ट है नोबल ऑयल इसमें से कौन है? नोबल ऑयल जो है वो है T N G. T N T tri nitro toluene होता है जो कि विस्फोटक होता है, और टी एन जी को कहा जाता है नोबल ऑयल। नेक्स्ट है कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है? Scientific study of insects, parasitology, mycology, ichthyology या फिर एंटेमोलॉजी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? एक, ठीक है। 27 नोबल ऑयल का राइट आंसर होगा दो, सॉरी दो, टी एन जी। इवोल्यूशन का सर्वप्रथम किसने समझाया? इवोल्यूशन मतलब विकास, theory of evolution, theory of acquired character, theory of. तो ये जितने भी मैंने अभी बातें बताई थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस और एक्वायर्ड कैरेक्टर का, ये और इवोल्यूशन का थ्योरी, ये दोनों थ्योरी जो है लैमार्क ने दिया था। लैमार्क जरूर याद रखिएगा। थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन ये किसने दिया था? तो ये डार्विन ने दिया था। तो आइंस्टीन के बारे में आपको पता है और न्यूटन के बारे में भी आपको पता होगा। रक्त में लाल रंग किसके कारण होता है? रक्त में लाल रंग जो है वो हीमोग्लोबिन के कारण होता है। हीमोग्लोबिन क्या है? हीमोग्लोबिन ब्लड में उपस्थित होता है। आपने ब्लड के संरचना और फॉर्मेशन में बायोलॉजी में पढ़ा होगा, ब्लड में क्या-क्या होता है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, और इसमें ही एक माइन्यूट पार्टिकल जो है वो हीमोग्लोबिन है। प्रकाश संश्लेषण होता है। प्रकाश संश्लेषण क्या होता है, किसमें होता है बताइए। तो प्रकाश संश्लेषण क्लोरोप्लास्ट में होता है या फिर माइटोकॉन्ड्रिया, न्यूक्लियस या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो प्रकाश संश्लेषण होता है क्लोरोप्लास्ट में। मानव शरीर में विटामिन ए संचरित होता है, संचरित इन द सेंस की जमा होता है, तो ये होता है विटामिन ए लीवर में जमा होता है। कल के करंट अफेयर्स में भी मैंने ये बताया था, ठीक है। और विटामिन ए थोड़े से मात्रा में स्किन में भी जमा होता है। नेक्स्ट है आर्टिकल 55, 51 ए किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया? तो ये क्वेश्चन आपने ऊपर भी देखा होगा, ये 42 संविधान संशोधन में आया। पोलियो होता है, पोलियो किसकी वजह से होता है? वायरस से, बैक्टीरिया से, प्रोटोजोआ से या फिर फंगस से। हर एग्जाम में दो क्वेश्चन इससे रहते हैं, ठीक है। कौन सी बीमारी किस वायरस, बैक्टीरिया या प्रोटोजोआ के कारण होता है? पोलियो जो है वे वायरस की वजह से होता है और रोनाल्ड रॉस ने इसके, रोनाल्ड रॉस ने सॉरी मलेरिया का खोज किया था और ये जो है Jones E Salk, John E Salk, इसने पोलियो ड्रॉप्स या वैक्सीन का खोज किया था। नेक्स्ट है स्लीपिंग सिकनेस होता है। स्लीपिंग सिकनेस किसकी वजह से होता है? तो ये होता है प्रोटोजोआ की वजह से। स्लीपिंग सिकनेस से से फ्लाई, से से एक मक्खी होती है, उसकी वजह से ये स्लीपिंग सिकनेस फैलता है और, और भी लोगों को होता है। नेक्स्ट है fundamental duty is added by which recommendation? तो ये आपने देखा स्वर्ण सिंह कमेटी के रिकमेंडेशन से हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है hottest planet of the solar system, सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन है? तो ये है, बताइए राइट आंसर, वेनस, मार्स या अर्थ या सैटर्न? तो ये है वेनस, ठीक है। Longest river in South India, South India की सबसे लंबी नदी, तो ये है गोदावरी नदी। गोदावरी चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर साउथ इंडिया की सबसे लंबी नदी है। Most abundant element found in earth crust, पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है? तो ये पाया जाता है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। मूल कर्तव्य किस भाग में जोड़ा गया? तो मूल कर्तव्य जोड़ा गया भाग चार एक, चार नंबर में, ठीक है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन फिलहाल 40 क्वेश्चन का ही सेट था। अगर ये बहुत आप लोगों को पसंद आया और आप लोगों ने इसे अच्छे से डिमांड किया तो मैं इसके आगे सेट 60 क्वेश्चन तक ले जाऊंगा और अगला जो सेट कब आएगा ये मैं आपको नोटिफाई करूंगा। तो दोस्तों अभी तक के लिए फ़िलहाल इतना ही। करंट अफेयर्स की पीडीएफ जो है आप ज़रूर परचेज कर लीजिए, 55 रुपीज़ उसका प्राइस है कोरोना की वजह से, और कोरोना खत्म होने के बाद उसकी प्राइस भी बढ़ जाएगी। टेलीग्राम में उसका लिंक है, आप वहाँ से जाके परचेज कर सकते हैं। Thank you so much.